तो डिफेंस पर्सनल को toll tax माफ है या नहीं, इसके ऊपर यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, लेकिन कुछ वीडियो में कहते हैं कि छूट है और कुछ वीडियो में कहते हैं कि छूट नहीं है। पूरा क्लेरिफिकेशन कहीं भी मिल नहीं पा रहा है। इस मैटर को लेकर कई बार डिफेंस पर्सन को टोल गेट पर ताकाझोंकी करनी पड़ती है। कई बार ऐसा भी हुआ है कि किसी आर्मी पर्सन को, डिफेंस पर्सन को टोल गेट के ऊपर काफी हरासमेंट किया गया है। इन सब चीजों से छुटकारा पाने के लिए काफी एक्ससर्विसमेन भाइयों ने, रिटायर्ड पर्सन्स ने एक टोल टैक्स कार्ड भी बना रखा है, लेकिन इस कार्ड को लेकर भी टोल टैक्स गेट पर काफी बार कहा सुनी हुई है और तू तू मैं मैं हुई है। तो sainikmantra के इस विशेष वीडियो में हम बात करेंगे कि डिफेंस पर्सनल को toll tax माफ है या नहीं है, और माफ है तो किन को माफ है और किन को माफ नहीं है। डिफेंस पर्सन को toll tax माफ का ये रूल कब से शुरू हुआ और इसकी लिखित अथॉरिटी कहां पर है, इस रूल्स को क्या कहा जाता है, और इनके अलावा कि टोल टैक्स कार्ड जो आप सभी ने बना रखा है उस कार्ड की असली हकीकत क्या है, और बाद में हम बात करेंगे कि 2020 में ऑफिशियल लेटर्स क्या है और लेटेस्ट ऑर्डर क्या है। इन सब चीजों के बारे में आज ऑफिशियल प्रूफ के साथ बात करेंगे और काफी सारा डिस्कशन भी करेंगे। तो नमस्कार, जय हिंद, sainikmantra परिवार में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस कार्ड के बारे में। इस तरह का टोल टैक्स I card काफी सारे लोगों ने बना रखा है, काफी सारे एक्ससर्विसमेन पर्सन ने बना रखा है। सबसे पहले इसके अंदर झांक के देते हैं कि इसकी हकीकत क्या है। मैं आपको स्क्रीन के ऊपर इस कार्ड की फोटो दिखाता हूं। आप कार्ड को देख पा रहे हैं, देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है। सबसे ऊपर हेडिंग लिखा हुआ है टोल टैक्स आई कार्ड, और इसमें एक लेटर नंबर दिया गया है जो कि 12 नवंबर 2003 को लिखा गया है मोर्थ के द्वारा। मोर्थ का मतलब है ministry of road transport and highway. इन्होंने 12 नवंबर 2003 को एक लेटर दिया हुआ है। इस लेटर में क्या लिखा हुआ है कि defence personnel oblique ex serviceman and their families are exempted from paying toll tax on production of card. ये ये कहना चाह रहे हैं कि इस कार्ड को दिखाने के बाद जो भी डिफेंस पर्सनल है या फिर उनकी फैमिलीज है या एक्स सर्विसमैन है, उनको toll tax में से छूट दी जाएगी। अब इस कार्ड की पीछे की तरफ क्या लिखा हुआ है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसको समझा जाए। देखिए, सबसे पहली लाइन में लिखा हुआ है member of regular defence forces, forces whether on और off duty are exempted from paying toll tax. यानी कि डिफेंस पर्सनल या तो ऑन सर्विस है या ऑफ सर्विस है, ऑन ड्यूटी है या ऑफ ड्यूटी है, फिर भी उनको इस कार्ड के माध्यम से, इस लेटर के माध्यम से toll tax में छूट दी जाएगी। रेड लाइन में नीचे कुछ लिखा हुआ है, उसको भी थोड़ा देख लीजिए। National highway एक्ट 1956 and all government as well as private vehicle of the officers, soldiers and ex-servicemen of defence service forces are exempted from paying toll tax. तो विशेष रूप से इसमें यह भी लिखा गया है कि ऑफिसर, सोल्जर्स और एक्स सर्विसमैन अगर प्राइवेट व्हीकल में भी निकलते हैं तब भी उनको toll tax में छूट दी जाएगी। ओके दोस्तों, तो आपने इस कार्ड को ध्यान से पढ़ लिया है। इस कार्ड में जितना भी विवरण दिया गया है वो दिया गया है एक लेटर के माध्यम से, जो कि 12 नवंबर 2003 को लिखा गया है मॉर्थ की तरफ से। मॉर्थ का मतलब होता है ministry of road transport and highway. अब देखिए, कुछ बात समझने लायक मैं आपको बताता हूं कि इस कार्ड में जिस लेटर की बात की जा रही है, जिस एक्ट की बात की जा रही है, उस एक्ट को बोला जाता है army and air force act 1901। तो इसमें कुछ सेक्शंस है डिफेंस पर्सनल के लिए। जो सेक्शंस इसमें लिखे गए हैं वो सेक्शन 3A से लेकर 3I तक है। तो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं वो सेक्शन क्या होते हैं। आप इसमें पढ़ पाएंगे कि ऊपर दो कॉलम बने हुए हैं, section of the Indian tolls army and air force act 1901। दूसरे कॉलम में लिखा हुआ है कैटेगरीज टू विच एप्लीकेबल, मतलब कि किन किन को यह लागू हो रहा है और किन किन को यह लागू नहीं हो रहा है, उसके बारे में विवरण दिया गया है। तो सेक्शन 3A में सामने आप इसका विवरण देख पाएंगे कि applicable to regular forces without the requirement of being on duty, मतलब कि सेक्शन 3A के अंतर्गत ये साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि आपको toll tax में छूट है अगर आप रेगुलर फोर्सेस के मेंबर हो तो आपको इसके लिए ऑन ड्यूटी होने की भी जरूरत नहीं है। ये पूरे एक्ट और इसके सेक्शन की पूरी कॉपीज की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप चाहे तो उसे पढ़ सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई एक्ट 1901 के मुताबिक डिफेंस पर्सनल को toll tax में छूट दी गई है, जबकि वो ऑन ड्यूटी हो चाहे ऑन ड्यूटी ना हो, तो फिर इतना बवाल क्यों मच रहा है? क्यों ऐसे बार बार डिफेंस पर्सनल को टोल गेट के ऊपर ताकाझोंकी करनी पड़ती है, तू तू मैं मैं करनी पड़ती है? आइए इस बात को जरा समझते हैं गौर से। अब देखिए, 17 जून 2014 को मोर्थ के ही द्वारा एक और लेटर प्रकाशित किया गया है, जिसमें एक्ट 1901 के अनुसार कुछ क्लेरिफिकेशन दिया गया है। इस लेटर में क्या बताया गया है कि डिफेंस पर्सन को जब वो ऑन सर्विस है तब उनके toll tax की छूट है, लेकिन उनके प्राइवेट व्हीकल पर toll tax की छूट नहीं है। इनके अलावा जो भी एक्स सर्विसमैन है, डिफेंस से रिटायर्ड पर्सनल है, उनको toll tax में छूट नहीं दी जा रही है। अब असली बखेड़ा यहीं पर शुरू होता है, क्योंकि पहले से यह रूल चला आ रहा था कि सभी को toll tax में छूट दी जा रही है एक्ट 1901 के मुताबिक। उसके बाद 2014 में ऐसा एक लेटर प्रकाशित होता है जिसमें यह छूट को काफी हद तक कम कर दिया गया, रिटायर्ड पर्सन के लिए मना कर दिया गया। उसके बाद काफी सारी ताका झोंकी शुरू हो गई, काफी सारे संगठनों ने भी इनके लिए लड़ाइयाँ की, काफी सारे डिफेंस पर्सनल ने भी अपने आप के दम पर काफी सारे लेटर्स मिनिस्ट्री को लिखे हैं उसके बाद उसका रिजल्ट क्या आया है थोड़ा उसके ऊपर और ध्यान दे देते हैं। अब देखिए, मोर्थ के ही द्वारा 3 जनवरी 2020 को एक लेटेस्ट लेटर जारी हुआ है। मैं आपको वो लेटर भी स्क्रीन पे दिखा रहा हूं। देखिए, आप लेटर को पढ़ पा रहे हैं, ये 3 जनवरी 2020 को लिखा गया है और इसमें एक विवरण दिया गया है जिसमें उसी लेटर जो 2014 में प्रकाशित किया गया था उसी लेटर का क्लेरिफिकेशन दोबारा से दिया गया है। इसमें फिर से वही बात कही गई है और उसी के ऊपर क्लेरिफिकेशन दिया गया है। जो डिफेंस पर्सन अभी ऑन सर्विस है उनको टोल टैक्स में छूट है, लेकिन उनके प्राइवेट व्हीकल पर टोल टैक्स में छूट नहीं है। और इनके अलावा जो डिफेंस से एक सर्विसमैन है, रिटायर्ड पर्सन है, उनके लिए भी टोल टैक्स में छूट नहीं दी गई है। तो दोस्तों, यहाँ तक तो बात क्लियर हो जाती है कि अगर आप डिफेंस से रिटायर्ड पर्सन हो, एक सर्विसमैन हो, तो आपको टोल टैक्स में छूट नहीं है करंट सिचुएशन के मुताबिक, करंट ऑफिशियल लेटर के मुताबिक। तो अब उन टोल टैक्स कार्ड का क्या हुआ जो रिटायर्ड पर्सन बना के आते हैं? तो का, आपने काफ़ी जगह पर देखा होगा कि काफ़ी सारे सेंटर्स में, काफ़ी सारे पेंशन डिपोज में ऐसे एजेंट घूमते रहते हैं जो आपको ऐसे टोल टैक्स कार्ड बना के देते हैं और उनके लिए सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये तक की फीस लेते हैं। और जिन पर्सन्स को, जिन डिफेंस पर्सन्स को ये इनके बारे में जानकारी नहीं है, वो उस कार्ड को तीन सौ तीन सौ रुपये देकर भी बनवा लेते हैं, जबकि रिटायर्ड होने के बाद में इस कार्ड का कोई भी यूज़ नहीं है, उस कार्ड की कोई भी अथॉरिटी अभी करंट सिचुएशन में लागू नहीं है। इसलिए आप भी ध्यान रखें और अपने दोस्तों को भी बताएं कि बेकार में पैसे वेस्ट ना करें। करंट सिचुएशन के मुताबिक, ऑफिशियल लेटर के मुताबिक एक्स सर्विसमैन भाइयों को टैक्स देना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी के पास इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आए और इस टोल टैक्स के मैटर के बारे में एकदम क्लियर हो जाए, ताकि हमारे साथ कभी ऐसी सिचुएशन ना आए कि किसी टोल टैक्स के कर्मचारी के साथ हमको ताकाजोकी करनी पड़े और तू तू मैं मैं करनी पड़े। इसमें हमारी रिस्पेक्ट के ऊपर काफ़ी सारी उंगलियां उठती है। तो ये नॉलेज सभी के साथ शेयर कीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी हंसते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद।